हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम डिस्कशन करने वाले हैं बैंक निफ्टी के बारे में। जैसे कि मैं आप लोगों के मन में एक मिथ क्लियर कर देता हूँ। काफ़ी लोगों को कई तरह के कंफ्यूजन होते हैं, जैसे कि अगर मार्केट में आज गिरावट आई है तो अगले दिन रिकवरी आएगी, इस तरह का कंफ्यूजन होता है। या आज तेजी आई है तो अगले दिन गिरावट आएगी, इस तरह के कंफ्यूजन होते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। क्लियर क्लियर मैं आपको बता दूँ, बहुत सारे दिन आपको ये भी मिल जाएंगे कि आज गिरावट आई, अगले दिन भी गिरावट चल रही है, उससे अगले दिन भी गिरावट चल रही है। या बहुत सारे दिन आपको ये भी मिल जाएंगे कि आज पॉजिटिव है, अगले दिन भी पॉजिटिव है, उससे अगले दिन भी पॉजिटिव है। बहुत सारे केस आपको ऐसे भी मिल जाएंगे, जैसे आप आज का ही केस ले लो, अगर आप देखेंगे इधर निफ्टी फिफ्टी का चार्ट लगा हुआ है, इधर निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज का चार्ट लगा हुआ है और इधर बैंक निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है। डिफरेंस क्या नजर आया आ रहा है आपने? गिरावट बैंक निफ्टी में भी हुई है लेकिन रिकवरी देखने को मिल रही है। अगर निफ्टी फिफ्टी की बात करें, गिरावट हुई है लेकिन उतनी बेहतरीन रिकवरी नहीं है, कहीं ना कहीं मार्केट एक रेंज में जाता हुआ, एक साइडवेज जोन में जाता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। जो मैंने आपको चार पैटर्न्स बता रखे हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न, पैरेलल पैटर्न, आपको ये वाला पैटर्न देखने को मिल रहा है। इसका हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, निफ्टी फिफ्टी वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम डिस्कशन करने वाले हैं बैंक निफ्टी के बारे में। इसलिए मैं आपको क्या बात कहता हूं, जो लोग इस कंफ्यूजन में ट्रेड करते हैं कि आज गिरावट आई है अगले दिन रिकवरी आएगी, या आज पॉजिटिव हुआ है अगले दिन गिरावट आएगी, इस तरह की चीज को न करते हुए अगर आपके पास कोई भी सेटअप है, कोई भी स्ट्रेटेजी है, वो बनती है तो काम करो, नहीं बनती है तो काम मत करो, शांति से मार्केट को देखते रहो। क्या क्या ऑब्जर्वेशन करने वाले हैं मंडे के लिए, आपको किस तरीके से तैयार रहना चाहिए या नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए आपको किस तरीके से तैयार रहना चाहिए। पहले हम लॉजिक समझेंगे कि आज की ट्रेड के पीछे क्या लॉजिक था, इसे डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिर हम यहाँ पे देखेंगे वन डे के टाइम फ्रेम पे क्या सिनेरियो नजर आ रहा है। उसके बाद हम आएंगे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, यहाँ पे चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको लॉजिक की तरफ लेके चलता हूँ। लॉजिक पे अगर आप ध्यान देंगे, आप पहले एट्थ पे फोकस करो, आपके लिए इंपॉर्टेंट चीजें क्या क्या निकल के आती है। ये निकल के आता है आपके लिए, ये क्या है, Previous Day High. और क्या निकल के आता है, ये निकल के आता है आपके लिए, क्या है, 46,000 का राउंड लेवल। और क्या निकल के आता है, और आपके लिए ये निकल के आता है, ये क्या है, Previous Day Low. और क्या निकल के आता है आपके लिए, आपके लिए ये वाला निकल के आता है, ये क्या है, 45,000 का राउंड लेवल। और क्या क्या चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, ये वाली चीज इंपॉर्टेंट हो सकती है, क्या है, प्रीवियस डे क्लोजिंग।
ठीक है, इतनी चीजें आपको दिखाई दे रही है। आज नाइन्थ को मार्केट ओपन हुआ, ध्यान से अगर आप देखेंगे सपोर्ट आपको कहां पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, प्रीवियस डे लो के अराउंड। आपके लिए प्रीवियस डे लो ये था, ठीक है, तो मार्केट ने यहीं पे ही सपोर्ट लिया और एक बाउंस करने की कोशिश कर रहा है। फिर मार्केट ने क्या देखा, आप देखेंगे ये सपोर्ट सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस डे लो पे नहीं लिया जा रहा, ये सपोर्ट आपको कहीं ना कहीं 45,000 पे भी लिया जा रहा है, यानी कि एक राउंड लेवल पे भी मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ मोमेंटम कर रहा है। तो क्या यहां से पॉजिटिव साइड बैठ सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं बैठ सकते, क्योंकि ऊपर आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग है, एक रेजिस्टेंस है जो मार्केट को रोक भी सकता है, साइडवेज भी कर सकता है, रिवर्सल का कारण भी बन सकता है, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हो सकती है। अब हमारे लिए जरूरी क्या है, मार्केट इसका ब्रेकआउट दे। मार्केट ने इसका ब्रेकआउट भी दिया और आपके लिए एक बेहतरीन सा रीटेस्ट करके प्राइस एक्शन भी बनाया। और रीटेस्ट किसे किया, 45,000 के राउंड लेवल को, और उसके बाद आपको एक मोमेंटम दिया। यहीं पे आप देखेंगे एक मोमेंटम कैप्चर करने के लिए मिला, फिर वापस आया, प्रीवियस डे क्लोजिंग की फिर से रेस्पेक्ट करी, आपके लिए फिर से एक प्राइस एक्शन बनाया। फिर जो इस वाले जोन की मार्केट ने रेस्पेक्ट करी, इसका ब्रेकआउट देके यहाँ पे भी आपके लिए एक प्राइस एक्शन बनाया। तो यानी कि मार्केट ने आपको कहीं मोमेंटम्स आज दिए हैं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज दी है, इसलिए शांति से बैठना बहुत जरूरी होता है। अपने समय का इंतजार करो, अपने सेटअप का इंतजार करो, उसमें ही संतोष आपको होना चाहिए। आइए सारी चीजों को थोड़ा सा मैं आपको एक जानकारी और दे दूं। जो हमारे सेटअप्स है, previous day high breakout, previous day low breakdown, trading day high breakout या ट्रेडिंग डे लो ब्रेकडाउन, या फिर और भी आप कह सकते हैं प्रीवियस डे हाई ब्रेकडाउन या प्रीवियस डे लो ब्रेकआउट, आप इनके उल्टे भी कर सकते हैं। फिर fake breakout, fake breakdown, big gap up opening, big gap down opening, बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस की हुई है। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहले 50% ऑफ चल रहा था, एडिशनल आपको 10% के ऑफ का और भी कूपन दिया गया है। आप इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं, अपनी इन छुट्टियों को एंजॉय कर सकते हैं और साथ ही साथ इन्हें लर्निंग करने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो एडिशनल 10% का ऑफर दिया गया है ये जल्द ही हम खत्म कर देंगे। ये तो इस वीकेंड पे दिया गया है आपको, तो इसे जल्द ही खत्म कर दिया जाएगा। उससे पहले आप इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं और अपनी लर्निंग को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। आइए फिलहाल मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, सीधा मैं आपको लेके चलता हूँ वन डे के टाइम फ्रेम पे। वन डे के टाइम फ्रेम पे कुछ चीजें यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि पहले दिन हमें काफी बेहतरीन गिरावट देखने को मिली थी। आज के दिन बैंक निफ्टी में एक रिकवरी भी आपको देखने को मिली है। अगर यहीं से मार्केट पॉजिटिव <coughs> सॉरी अगर यहीं से मार्केट पॉजिटिव होता है तो आपके लिए एक तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन ये रहेगा। क्या इससे पहले भी कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है आपके लिए? मैं इसे दोबारा से ड्रॉ कर देता हूं। क्या इससे पहले भी कोई इंपॉर्टेंट? बिल्कुल है, ये वाला जोन 46,000 का राउंड लेवल, यानी कि अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो इस वाले सिनेरियो में 46,000 आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिला तो फिर आप देखेंगे ये वाला जोन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि मार्केट बार बार इस वाले जोन का ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है लेकिन दे नहीं पा रहा, या तो साइडवेज कर दे रहा है उस दिन, या आपको बड़े बड़े रिवर्सल देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि अगर आप देखेंगे एक बड़ा रिवर्सल ये देखने को, चलो ये तो ब्रेकडाउन मिला था, फिर एक बड़ा रिवर्सल ये देखने को मिला था, फिर एक बड़ा रिवर्सल ये देखने को मिला था, एक कल के दिन आपको बड़ा रिवर्सल इसी जोन के पास से देखने को मिला। तो बेहतर क्या रहेगा कि इस लेवल पे जाते ही आपकी खास नजर होनी चाहिए, बेहतर समझदारी इसी में आप किसी पोजीशन पे ना हो, और अगर पोजीशन पे भी हो आप उसमें प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश करेंगे इस सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए। आइए अब डिस्कशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। यहाँ पे हम अब क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए। ये वाला जोन इंपॉर्टेंट रहेगा, ये आपके लिए क्या है, Previous Day High भी आपका यहीं पे है और प्रीवियस डे क्लोजिंग भी आपका यहीं पे है, दोनों चीजें आपको एक ही जोन में दिखाई दे रही है। फिर इंपॉर्टेंट क्या रहेगा, ये रहेगा, ये क्या हो गया आपके लिए, प्रीवियस डे लो हो गया। और क्या इंपॉर्टेंट, ये वाला 45,000 का एक राउंड लेवल हो गया। और क्या क्या चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, ये वाला जो, ये वाला जोन काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। उससे पहले आपके लिए ये वाला जोन 46,000 का एक राउंड लेवल। इतनी चीजें हमें प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग इतनी चीजें दिखाई दे रही है। उम्मीद है आपने इन सभी को मार्क कर लिया होगा। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो यहाँ पे मार्केट Previous Day High का भी ब्रेकआउट देगा। अगर आप नहीं जानते Previous Day High के ब्रेकआउट के सेटअप के बारे में, फिलहाल बेहतरीन ऑफर चल रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, आप जाके इन चीजों को थोड़ा सा डिटेल में समझ सकते हैं। अगर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 46,000, इसका भी ब्रेकआउट मिला तो इस वाले जोन में आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनने की पॉसिबिलिटीज है। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो इस वाले सिनेरियो में आप ध्यान ये रखेंगे, अगर मार्केट Previous Day High से रिजेक्शन लेता है, प्रीवियस डे क्लोजिंग से रिजेक्शन लेता है, आपके लिए जो सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज बनेगी वो एक तो इस वाले जोन में बनेगी। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो ये वाला जो सपोर्ट जोन बना हुआ है यहाँ पे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। इसका ब्रेकडाउन मिला तो आपको 45,000 राउंड लेवल के आसपास। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिला तो प्रीवियस डे लो के आसपास आपको यहाँ पे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज बन सकती है। अगर मार्केट ने आपको प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन दे दिया तो इसमें आपको और भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है और नेगेटिव मोमेंटम भी आपको देखने को मिल सकता है। अगर आप नहीं जानते कि प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन का सेटअप क्या है तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि फिलहाल 50% का ऑफ चल रहा है। एडिशनल मैंने 10% का ऑफर भी दिया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। फिलहाल मैं आपके साथ एक और सिनेरियो डिस्कस करता हूं। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, गैप अप ओपनिंग में आप ध्यान ये रखेंगे क्योंकि दो जोन ऊपर की तरफ आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक तो ये वाला, एक ये वाला। पूरा फोकस आप 46,000 के अराउंड रखेंगे। 46,000 से आपको कितनी दूर या कितनी नजदीक गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है उसके अकॉर्डिंग आप चीजें डिसाइड करेंगे। अगर इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है तो ट्रेड मत करना, क्योंकि ऑलरेडी ही मार्केट एक मोमेंटम दे चुका होगा और दूसरा एक इंपॉर्टेंट जोन के नजदीक में होगा। तो बेहतर क्या रहेगा, बेहतर ये रहेगा आप ट्रेडिंग डे लो पे फोकस करो। अगर उसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज इस वाले जोन में मिलेगी, इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया तो आपको और भी ज्यादा नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर कहीं मार्केट 46,000 और प्रीवियस डे हाई के बीच में ही मोमेंटम देता है तो स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज ढूंढना, लॉन्ग पोजीशन की तरफ मत जाना। लेकिन अगर मार्केट 46,000 का ब्रेकआउट देके ऊपर निकलने की कोशिश करता है तो इस वाले जोन में आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन बनने की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल जाती है, अब जैसे कि मैंने आपको बताया प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे क्लोजिंग दोनों ही आपको पास में दिखाई दे रही है। अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देता है तो आप इस वाले जोन पे फोकस रखेंगे। अगर इसी के आसपास गैप डाउन ओपनिंग देके मार्केट ने ब्रेक डाउन दे दिया तो सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज के एरियाज आपको पता है कि कहाँ कहाँ पे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। लेकिन अगर मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग देके आपको रिकवरी दिखाई, कहीं ना कहीं अपने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया, तो इस वाली सिचुएशन में प्रीवियस डे हाई आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस, इसका ब्रेकआउट मिला तो 46,000, इसका ब्रेकआउट मिला तो यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज देखने को मिल सकती है। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.